दुलहन साधी से दस दिन पहले ये फेस पैक लगा लो चहरे की चमक दस भुना पढ़ जाएगी हेले फ्रेंज स्वागा थे आपका हमार यूटूब चैनल हैथ ब्यूटी ट्रेट में फ्रेंज कुछ ब्राइडल साधी से एक डेड़ मन्त पहले ही अपनी स्कीन के केर करने लगती हैं और यूज करती हैं महेंगे से महेंगे फेसल एंड बिलीच लेकिन कुछ लड़किया ऐसी होती हैं जो इनके खर्चों को अफोर्ड नहीं कर पाती इसलिए वे साधी से दो या तीन दिन पहले ही अपनी स्कीन को फेसल एंड पिलीच कराती हैं जिससे उनकी स्कीन को अच्छे से रिजल्ट नहीं मिल पाता और स्कीन गलो नहीं करती तो आज में आपको एक बहुती अमेजिन ब्राइडल फेस पैक बताऊंगी जिसे अगर आप साधी से दस दिन पहले अपनी स्कीन पर यूज़ करना सुरू कर देंगे तो ट्रस्ट में काई जिस साधी वाले दिन आपके चैरे पर फेसल से भी अच्छा निक हारवे गलो आएगा और मैक अप की चमक दस गुना बढ़ जाएगी लेकिन इस ब्राइडल फेस पैक को बताने से पहले मेरी आप सधी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि अगर वीडियो अच्छा लगे यूजफूल लगे तो लाइक जरूर करे और अगर आपने भी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पिलीज हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजी और पास में जोबेल आइकन है उसको भी दभा दीजी ताकि मैं जो भी वीडियो प्लोड करूँ उसकी नुट्फिशन आपको तुरूर्थ मिल जाए इस ब्राइडल फेस पैक को बनाने के लिए हमारा फर्ष्ट इंग्रिडियन्ट है कोफी कोफी में कैफीन और एंटियोक्षिडेंट भरपूर मातरा में होता है जो हमारी स्कीन के एजिंग प्रोसर्स को सलो डाउन करता है दाग धपो को लाइटन करता है टैनिंग रिमो करता है और स्कीन को फेर बनाकर गलोइंग यूथफूल एंड ब्राइटन बनाता है तो अगर आप साधिवाले दिन अपनी स्कीन को इतना गलोइंग बनाना चाहते है कि मैकप की चमक दसमुना बढ़ जाए तो आप एक खाली बाउल में एक चमच भरके कोफी पाउडर लीजिए इसके बाद आप इसमें दो चमच योगर्ट यानि दही हाप लेमन जूस एक चुटकी हल्दी और तीन से चार डॉप्स कीटरी असेंसियल ओयल डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए अगर आपके पास कीटरी असेंसियल ओयल नहीं है तो आप अलमन डॉयल या विटामिनी ओयल भी यूच कर सकते हैं इसमें कोई इसू नहीं तो मिक्स करने के बाद फ्रेंस आप देख सकते हैं ये कितना खूप सुथ फेस पैक बनकर तैयार हो गया है तो अब आप इसे अपने साब चेहरे पर किसी बरस या फिंगर टिप्स की हल्प से अपलाई करें आप चाहे तो इसे अपने हातों पैरों पर भी अपलाई कर सकते हैं तो अपलाई करने के बाद आप इसे ड्राई होने के लिए ऐसे ही छोड़ दे और जब ये पूरी तरहा से ड्राई हो जाए एंड सूख जाए तो आप इसे साधे पानी से रब करते हुए वोस कर ले फ्रेंज ऐसा आप साधी से 10 दिन पहले करना स्टार्ट कर दे आपकी स्केन लाइटन और ब्राइटन होकर इतनी गलोइंग हो जाएगी कि साधी वाले दिन मैक अप की चमक दस गुना बढ़ जाएगी आई होप गल्स आपको मेरे वीडियो पसंद आई हो तो पिली जिस वीडियो को लाइक कीजिए ज़ाद सेदा शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सबस्क्रेब कर लीजिए ताकि हम आपके लिए और भी नेरी वीडियो लेकर आते रहें तो फ्रेंड्स मिलते हैं एक स्टूडियो में तब तक के लिए टिकन बाई बाई